हेलो एवरीवन, मैं Sona awesome food with Sona में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आम के सीज़न में कच्चे या पके दोनों तरह की आम की कई सारी रेसिपीज़ बनते हैं। तो मैंने आपके साथ दोनों आम की रेसिपीज़ शेयर की हुई हैं, लेकिन आज मैं ऐसी रेसिपी लेकर के आई हूँ तो जिसे आप मेरी तरीके से बना लेंगे ना तो फिर हर बार आप खाने में लंच हो या डिनर हो, आप ये रेसिपी हर रोज़ बनाएंगे। और ये रेसिपी मैं आज बिल्कुल अलग तरीके से बनाने वाली हूँ। इस तरीके से आप बनाएंगे ना तो गर्मियों में बिल्कुल फ़ायदेमंद रहेगी। तो आम को छील करना आम के पीसेस निकाल लेंगे। देखिए, अगर गुठली में थोड़ा सा आम रह भी जाता है तो इसका हम फेंकेंगे नहीं, इस गुठली को हम खाने में यूज़ करेंगे। देखिए, गुठली के अंदर जो गुठली का पार्ट होता है ना, वो हमारी कब्ज़ में राहत दिलाता है, पेट के लिए भी फ़ायदेमंद रहता है। तो इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं और ये गुठली हमारे लिए फ़ायदेमंद है तो इनका भी यूज़ हम करेंगे। तो गैस पर एक पैन चढ़ाएंगे, थोड़ा सा oil डालेंगे, एक चम्मच जीरा डालेंगे और आधा चम्मच मेथी दाना डालेंगे और एक बड़ा चम्मच भर करके सौंफ डालेंगे और थोड़ी सी कलौंजी डालेंगे। इसे अच्छे से भून लेंगे, एक लाल मिर्च भूनेंगे। और अब हम क्या करेंगे कि आम के सारे पीसेस इसमें डाल दें। तो आप सभी से एक बात और कहना चाहती हूँ, अगर आज की रेसिपी आप सबको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जब भी मेरी कोई नई रेसिपी की वीडियो आएगी आप तक पहुंच जाया करेगी। तो लगभग थर्टी परसेंट तक फ्राई करने के बाद में कुछ मसाले ऐड करेंगे, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर जो कि कम तीखी होती है, काली मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और मैंने यहाँ पर जो अचार का मसाला बनाकर रखा हुआ था वो थोड़ा सा डाला है। अगर आप इतने भी मसाले डालेंगे तो भी परफेक्ट बनेगा, अगर अचार मसाला नहीं डालेंगे तो। तो चलिए हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद में देखिए मसाले अच्छे से भुन चुके हैं और ये आम चूँकि मीठी थी तो इन्हें आप ऐसे सूखे भी खा सकते हैं। चूँकि मैं kacche aam ki launji बना रही हूँ, इससे पहले भी मैंने आपके साथ kacche aam ka chunda और kacche aam की लॉलीपॉप जो launji के स्टाइल की बनती है वो भी बनाई हुई है। अगर आप वो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, आप उसे भी देख सकते हैं। देखिए मैंने गुठलियाँ डालना भूल गई थी तो अभी मैं गुठलियाँ डाल रही हूँ और ये तो डालना ज़रूरी है क्योंकि इसके जो अंदर गुठली रहती है ना वो पक जाएगी, उसके बाद में आप उसे तोड़ कर निकाल कर के खाइएगा, टेस्टी भी लगती है और पेट के लिए फ़ायदेमंद भी रहती है। तो इसे हम तीन से चार मिनट पकाने के बाद में हमने यहाँ पर पुदीना पत्ती कट कर ली थी। देखिए अभी भी पूरी तरीके से नहीं पकी है, बस इसी स्टेज पर हम गुड़ डालेंगे। तो गुड़ मैंने यहाँ पर लगभग एक कप के करीब लिया हुआ है और अभी क्या करेंगे, इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद में अभी यहीं पर हम पुदीना की पत्ती डालेंगे। क्योंकि गुड़ की तासीर ना थोड़ी सी गर्म होती है और गर्मियाँ तो बहुत ज़्यादा हो रही हैं। इसकी जगह पर आप मिश्री या शुगर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसको बैलेंस देने के लिए पुदीना की पत्ती डाली हुई है, इससे ना फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और ये गर्मियों में नुकसान भी नहीं करेगी। तो लीजिए पुदीना और kachche aam की ये launji बनकर के तैयार हो चुकी है और ये बिल्कुल टेस्टी बनकर के तैयार होती है। तो इस तरीके से आप सभी ज़रूर ट्राई करें और अगर आप मेरे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना नहीं भूलें और चैनल भी सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।